आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello, the question is explain करना है फिनोमेना ऑफ electromagnetic induction को। पहला क्वेश्चन ये है। दूसरा है कि डिस्क्राइब करना एक्सपेरिमेंट को जो दिखाती हो करंट सेटअप किया जाए इन क्लोज लूप में when an external magnetic field passing through the loop increases और डिक्रीजेज। करंट जो है इंक्रीज या डिक्रीज करता है जब हम लोग एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में उसे रखते हैं तो ओके, क्लोज लूप में। दो चीज़ें, पहले हम लोग electromagnetic induction को समझते हैं। देखो, एक मान लेते हैं रॉड है, ठीक है। दो तरह से हम लोग electromagnetic induction जो होता है, electromagnetic induction ये होता है। एक तो होता है कि जब आपका जो कंडक्टर है वो उन कंडक्टर हो, कंडक्टर जो मूव कर रहा हो और उस पर मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई किया गया हो, कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड, एक ये सिचुएशन होती है। दूसरी सिचुएशन उस वो होती है जिसमें हम लोग वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड रखते हैं, वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड रखते हैं और उसके कारण से करंट का इंडक्शन होता है। ओके, इंडक्शन होता है। एक तो ये प्रोसेस होता है जिसको हम लोग लूप में देखेंगे अभी, और एक प्रोसेस होता है जिसमें हम लोग को हमारा कंडक्टर मूव करता है, कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड होता है और इसके कारण से इसमें करंट का प्रोडक्शन होता है। एक्चुअली ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, उसके कारण से इसमें करंट का प्रोडक्शन होगा। देखिए इसमें कैसे करंट प्रोडक्शन होता है, इस फिनोमेना को समझने के लिए देखो आप इस यहाँ पर अगर मान लेते हैं कोई इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन वी वेलोसिटी से इधर जा रहा होगा, इस कंडक्टर का एक इलेक्ट्रॉन इस वी वेलोसिटी से जा रहा था, मैग्नेटिक फील्ड बी है तो इस पर फोर्स कितना का लग रहा होगा, Q V cross B, okay, V cross B. अच्छा, यहाँ देखो कि ये मैग्नेटिक फील्ड हम मान लेते हैं नीचे की तरफ है, ठीक है, और वेलोसिटी इधर है, तो इस पे फोर्स किधर लगेगा, Q V cross B, right hand thumb rule use करते हैं तो क्रॉस कीजिए तो ऊपर इधर दिखाएगा डायरेक्शन, ओके, तो इस पे फोर्स इधर लगा, तो इलेक्ट्रॉन जो भी होंगे इस पे, इलेक्ट्रॉन जो भी होंगे वो सब मूव करने लगेंगे इस साइड में, ओके ओके। तो जब हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन के मोशन के अपोजिट मोशन क्या होता है, करंट का होता है आई, तो एक इस बी के कारण इंड्यूस्ड हो गया क्या, करंट, इंड्यूस हुआ क्या, करंट। यही फिनोमेना को हम लोग कहते हैं electromagnetic induction, ओके। तो ये फिनोमेना जो है electromagnetic induction कहलाता है। अब देखिए हमसे दूसरा सवाल पूछा गया था कि डिस्क्राइब करना एक एक्सपेरिमेंट को जो दिखाती है कि करंट सेटअप होता है क्लोज लूप में। देखिए अगर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो और वो इंक्रीज या डिक्रीज करेगी। आप इसे ऐसे समझ सकते हो, इसे एक्चुअली अगर हम लोग बात करें कि एक्सपेरिमेंट कब किया गया था तो 1831 में Michael Faraday, okay, Michael Faraday एंड हेनरी के द्वारा, हेनरी दो साइंटिस्ट थे, उन्होंने ये शो किया था। ओके, तो देखो क्या था उस एक्सपेरिमेंट में। उन्होंने क्या किया कि एक लंबा सा एक ये इस पे कॉइलिंग की, ठीक है, इधर एक और कॉइल किया, दो तरह के कॉइलिंग इधर कर दी। उसके बाद इनको क्या किया उन्होंने कि यहाँ करंट सोर्स से यहाँ से ज्वाइन कर दिया, ठीक है, और इसको ज्वाइन कर दिया किससे, एक गैल्वेनोमीटर से, ओके, जो मेजर करती है करंट को। ये डिफ्लेक्शन अगर दिखाएगी तो पता चल जाएगा कि इसमें करंट इंड्यूस हुआ कि नहीं। इसमें अगर हम लोग करंट फ्लो कराएँ तो इसमें मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस होगा, ये तो हम जानते हैं सोलेनॉइड होता है ये सोलेनॉइड, ओके, ये हम जानते हैं कि इसमें मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस होता है। और ये मैग्नेटिक फील्ड कैसा होता है, इसमें हम लोग बात करें इस में तो कुछ इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है, ये हम जानते हैं बी। तो ये इससे ऐसे बाहर निकल रहा होगा मैग्नेटिक फील्ड यहाँ से, ठीक है, तो वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे हमने अप्लाई कर दिया। इस कारण से देखा गया कि इसमें क्या हुआ, करंट इंड्यूस किया गया जब यहाँ से करंट फ्लो कराया गया, और जैसे ही करंट को स्टॉप किया गया, ओके, तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड क्या हो गया, इंड्यूस होना बंद हो गया। इस कारण से यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड जाना बंद हो गया। तो ये जो डिफ्लेक्शन इधर शो कराया था करंट जाते समय, अब ये क्या दिखाया, डिफ्लेक्शन जो है इस गैल्वेनोमीटर का डिफ्लेक्शन कुछ उल्टा हुआ, ओके। तो ये तो पता चला कि करंट इंड्यूस तो हो ही रहा है, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में मतलब इंड्यूस हो रहा है, इसीलिए इसे इंड्यूस करंट बोला गया, ओके। तो ये एक्चुअली फिनोमेना थी जो electromagnetic induction को प्रूफ करती है, और जिसमें दिखाया गया कि इस लूप में करंट इंक्रीज और डिक्रीज करता है किस तरह से, okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।